हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम गाइस। आज का मेनली मेरा वीडियो होने वाला है B.pharma 5th semester के स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें मैं कवर करूंगी आपके कुछ Important question जो कि आपके syllabus में दिए हुए हैं, जो कि मेन एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सीधा कंप्यूटर की स्क्रीन पे जाके देखेंगे। आप अपना syllabus या फिर, अ, कॉपी और पेन साथ में लेके बैठिएगा, जिससे कि आप नोट डाउन कर सके या फिर syllabus में टिक कर सके। ओके, तो कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप चाहते हैं हैंड रिटन नोट्स, वो भी घर बैठे हुए, तो हमारी टीम आपको प्रोवाइड करवा रही है 5th semester के ऑल सब्जेक्ट के हैंड रिटन नोट्स। अगर आप लेना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। ये कंफर्म है, अगर आप मेरे बताए हुए Important question प्रिपेयर कर लेते हैं तो आपको 95% हमारे बताए हुए क्वेश्चन से ही आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा। ओके, तो कंप्यूटर की स्क्रीन पे चलते हैं और देखते हैं क्या क्या Important question.
ओके, तो जैसे कि हम कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ गए तो हमें यहाँ पे 5th semester के कुछ Important question देखने हैं, राइट। जैसे कि आपका कल एग्जाम है तो यहाँ से मैं आपको बता देती हूँ कि कौन कौन से Important question है syllabus के अकॉर्डिंग। आप अपना syllabus साथ में लेके बैठिए, साथ के साथ टिक करते जाइएगा। मेडिसिनल केमिस्ट्री सेकंड आपका फ-, जो फर्स्ट सब्जेक्ट दिया हुआ है B.pharma 5th sem में, वो है मेडिसिनल केमिस्ट्री सेकंड। सो इसमें अगर मैं बात करूं आपकी जो Important question है, Important question के नाम से आप मेरे कहने से यहाँ पे मार्क कर लीजिए एंटी हिस्टामिनिक। 100% इसमें से क्वेश्चन आएगा आपका एग्जाम में, जरूर पूछा जाएगा, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट, इसे आप मार्क कर लीजिए, राइट। उसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो ड्रग पूछी जाएगी आपसे, यहाँ पे एंटी हिस्टामिनिक एजेंट पूछा जाएगा और इसमें आपको, अ, हिस्टामिन डिफाइन करना पड़ेगा, रिसेप्टर्स डिफाइन करने पड़ेंगे कि कौन से रिसेप्टर्स पे एंटी हिस्टामिनिक ड्रग जो है वो काम करती हैं। ओके, उसके बाद अगर मैं बात करूं H two antagonist, so histamine के अंदर ही आप एच टू एंटागोनिस्ट तैयार कर सकते हैं, जैसे कि आपके गैस रिमूवल्स हो गए, गैस्ट्रिक, अ, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर हो गए, ये सारी चीजें आ जाती हैं आपकी। नॉर्मली ओमिप्राजोल, लेंसोप्राजोल जो कि आप कैप्स वगैरह के कैप्सूल यूज करते होंगे अपने घर में भी, ठीक है। तो ये सारी चीजें आ जाती हैं, लेकिन आपको हिस्टामिन से एक क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा, तो इस पे आप वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं anti neoplastic agent, it is also an important question. कोई यहाँ पे एंटी नियोप्लास्टिक एजेंट इंपॉर्टेंट, बल्कि ये भी वेरी इंपॉर्टेंट मैं बात करूंगी इसकी, यहाँ से भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा एंटी नियोप्लास्टिक से। और इसमें जो इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इसमें देखिए दिया हुआ है, alkylating agent, anti metabolites, antibiotic, plant product. तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एल्काइलेटिंग एजेंट जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्म है।
What is the most important term is alkylating agent. Anti neoplastic के अंदर आपको प्रिपेयर करना है एल्काइलेटिंग एजेंट, राइट। उस नेक्स्ट अगर मैं बात करूं सेकंड यूनिट में anti anginal, calcium channel blocker, diuretics, ये आ जाती हैं आपकी। ये सारी की सारी जो ड्रग्स हैं ये सभी एक ही प्रकार की हैं, बस इनमें जो रख दिया गया है इन ड्रग्स को वो अलग अलग कैटेगरी में डिफाइन कर दिया गया है। जैसे कि एंटी एंजाइनल ड्रग हो गई, राइट, उसके बाद कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स हो गए, डाययूरेटिक्स हो गया। तो इसमें से इंपॉर्टेंट अगर मैं बात करूं तीनों में बताऊं तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है आपका डाययूरेटिक्स, ठीक है, जो कि आपका लॉन्ग क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। वैसे अगर मैं बात करूं एंटी एंजाइनल और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर, तो कभी कभी कैल्शियम चैनल ब्लॉकर को शॉर्ट क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है। वैसे अगर आप यहाँ से प्रिपेयर करेंगे तो डाययूरेटिक्स ही प्रिपेयर कीजिएगा, डाययूरेटिक्स का डायग्राम एंड डाययूरेटिक्स की टोटल क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट करूं आपका एंटी हाइपरटेंसिव एजेंट। अब देखिए एंटी हाइपरटेंसिव भी उसी प्रकार की ड्रग्स हैं, जैसे कि आपके एंटी डाययूरेटिक होगी, एंटी एंजाइनल होगी, कैल्शियम चैनल ब्लॉकर हो गया, एंटी हाइपरटेंसिव टेंसिव हो गई, ये सब एक ही प्रकार के मीन्स काम करती है, लेकिन इनकी जो कैटेगरी है, जो फंक्शन है वो थोड़ा अलग अलग है, ठीक है। एंटी हाइपरटेंसिव कभी कभी शॉर्ट नोट में पूछ लिया जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट की अगर मैं बात करूं तो ये लॉन्ग क्वेश्चन में भी आता है, ऐसा नहीं है कि नहीं पूछा जाता, लेकिन बहुत रेयर केस में, राइट right? ये मेरा थोड़ा सा आ, आपको ये कहने का अंदाजा है कि अगर आपसे शॉर्ट नोट भी पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए कि एंटी हाइपरटेंसिव, क्योंकि इनमें से अगर आप थोड़ी थोड़ी सी ड्रग, क्योंकि जो फंक्शन है, जो मैकेनिज्म है वो सबका सेम है, लेकिन जो ड्रग्स है वो अलग अलग है, तो ये आपको ध्यान रखना है और ड्रग्स की क्लासिफिकेशन और ड्रग्स को थोड़ा अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, ध्यान में रखना है कैटेगरी वाइज। उसके बाद अगर नेक्स्ट वन में बात आपका थर्ड यूनिट, थर्ड यूनिट में आ गया आपका anti arrhythmic, important term anti arrhythmic पूछ लिया जाता है काफी बार एग्जाम में। एंटी हाइपरलिपिडेमिक, देखिए हाइपरलिपिडिमिक में आपको जो हाइपरलिपिडेमिक में आपको लिपिड की क्लासिफिकेशन बतानी पड़ेगी, कौन सा यूजफुल है कौन सा नहीं है, ये सारी चीजें आ जाती हैं टोटल मैकेनिज्म में कि ड्रग का मैकेनिज्म कैसे काम करता है। लेकिन मैकेनिज्म पे यहाँ पे आपको ज्यादा ध्यान नहीं देना है, मीन्स देना है, मैकेनिज्म लिखना है, लेकिन सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट क्या होता है आपका मेडिसिनल के अंदर सार, ठीक है। सार मतलब एस ए आर, सार क्या होता है? कुछ स्टूडेंट को तो सार का ही नहीं पता होगा कि what is the सार। सार क्या होता है? सार मतलब structure activity relationship, this is mean SAR means structure का आपकी एक्टिविटी से, जो ड्रग की एक्टिविटी है उसमें जो हम उसकी स्ट्रक्चर दिखा रहे हैं उन दोनों का आपस में क्या रिलेशनशिप है, राइट right, ये आपको दिखाना होता है मेडिसिनल के अंदर। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका coagulant, anti coagulant most important नहीं बोलेंगे, लेकिन हाँ शॉर्ट नोट में कभी कभी आ जाता है। Drug use in congestive heart failure important term है, शॉर्ट नोट में काफी बार पूछा जा चुका है, तो इसे शॉर्ट के लिए आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं Fourth unit drug acting on endocrine system important बोल सकते हैं फोर्थ यूनिट में से अगर एक क्वेश्चन निकालना होता है तो उसमें से drug acting on endocrine system direct ना पूछ के यहाँ पे जैसे कि कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स हो गया, ठीक है, नॉर्मली पूछ लिया जाता है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स हो गए, ठीक है। तो यहाँ से मान के चलिए कि फोर्थ यूनिट से आपको एक क्वेश्चन मिलेगा, वो शॉर्ट नोट भी हो सकता है, लॉन्ग भी हो सकता है। बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं fifth unit anti diabetic agent, देखिए एंटी डायबिटिक एजेंट में यहाँ पे आपको insulin and its properties, insulin और उसकी प्रॉपर्टी के बारे में पूछा जाएगा, ठीक है। यहाँ से आप यही तैयार कर लीजिएगा, यही काफी है, इसमें से ही आपको क्वेश्चन बन जाएगा। ओके गाइस, उसके बाद नेक्स्ट बात करूं आपका लोकल एनास्थेटिक। देखिए लोकल एनास्थेटिक इंपॉर्टेंट टर्म है, लोकल एनास्थेटिक पूछ लिया जाता है, शॉर्ट नोट के लिए आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। वैसे जो एनास्थेटिक है, एनास्थेसिया है, वो इंपॉर्टेंट टर्म है, बहुत बार लॉन्ग क्वेश्चन में भी यहाँ से क्वेश्चन बना है। ओके, उसके बाद जैसे कि लीडोकेन हो गया, मिसलिनियस कंपाउंड हो गया, ये सारी चीजें क्या है, ये नॉर्मल ड्रग की कैटेगरीज हैं जो कि शॉर्ट नोट में कभी कभी पूछ ली जाती हैं। उसके बाद अगर मैं करूं आपका सेकेंड जो सब्जेक्ट है industrial pharmacy first. Industrial pharmacy में इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं आपको बताती हूँ। मैं बता दूं लास्ट टाइम 5th semester में जो इंडस्ट्रियल फार्मेसी का जो रिजल्ट गया था वो बहुत लो गया था। ऐसा सोचते हैं कि फिजिकल फार्मास्यूटिक्स हो गया आपका, इंडस्ट्रियल फार्मेसी हो गया, कि सिर्फ थ्योरी तो है, लिख के आ जाएंगे हो जाएगा, लेकिन रिजल्ट इतना डाउन गया था लास्ट टाइम का कि पूछो मत। इंडस्ट्रियल फार्मेसी में बहुत बच्चों की बैक आई थी। ऐसे ही फिजिकल फार्मास्यूटिक्स में भी काफी सारे स्टूडेंट्स की बैक आ जाती है ये सोचने पे कि ये सिर्फ थियोरेटिकल है, ऐसे ही हो जाएगा। सो, इसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट टर्म बता देती हूँ। देखिए प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक है, तो वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप मार्क कर सकते हैं, राइट। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज, दोनों आपको प्रिपेयर करनी पड़ेगी प्री फॉर्मुलेशन स्टडीज के अंदर। बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं second one is tablet. Tablet से एक क्वेश्चन आता ही है, उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, क्लासिफिकेशन ऑफ टैबलेट इसमें आपको प्रिपेयर करनी है टैबलेट की, टैबलेट के साथ उसकी क्लासिफिकेशन आपको देनी पड़ेगी। उसके बाद उसमें एक्सीपिएंट्स कौन कौन से यूज होते हैं, जब आप टैबलेट पढ़ेंगे तो ये सारी चीजें नॉर्मल है, फॉर्मुलेशन कौन कौन सा यूज होता है, तो टैबलेट में आपको ये पूरा तैयार करना है। फिर टैबलेट की कोटिंग किस तरीके से होती है, मेनली कभी कभी टैबलेट कोटिंग के ऊपर भी एक स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाता है, तो टैबलेट में से आपको टैबलेट का इंट्रोडक्शन, क्लासिफिकेशन, उसका प्रिपरेशन, फॉर्मुलेशन, ये सारी चीजें प्रिपेयर करनी है। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं लिक्विड ओरल्स, लिक्विड ओरल से लास्ट टाइम क्वेश्चन आया था इसमें से, तो लिक्विड ओरल्स आप as a short note prepare कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट टर्म है, काफी बार क्वेश्चन पूछा गया है इससे। नेक्स्ट बात करूं आपकी कैप्सूल्स, सो कैप्सूल्स और टैबलेट में अगर मैं कंपैरिजन करूं तो मोस्टली ज्यादा बार टैबलेट पूछा जाता है, लेकिन कैप्सूल ऐसा नहीं कि कैप्सूल नहीं पूछा जाता है, कैप्सूल भी पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट टर्म है, तो कैप्सूल भी आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। इसमें आप ऐसा कर सकते हैं कि जैसे आपने हार्ड जिलेटिन कैप्सूल प्रिपेयर किया तो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल की जो प्रॉपर्टीज हैं वो सिमिलर मतलब सिमिलर होती हैं, लेकिन दोनों को कंपैरिजन करके आपको इजी हो जाएगा और इजीली आप कैप्सूल में जो प्रिपेयर करना होता है वो कम करना होता है। लेकिन वहीं पे अगर आप टैबलेट की बात करो तो काफी सारी चीजें इसमें प्रिपेयर करनी पड़ती है। देन उसके बाद सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल आप उसके कंपैरिजन में प्रिपेयर कर सकते हैं। दोनों एक दूसरे के कंपैरिजन में अगर प्रिपेयर कर लेते हैं तो ये इजीली प्रिपेयर हो जाता है। उसके बाद अगर नेक्स्ट बात करूं फोर्थ यूनिट, फोर्थ यूनिट में पेरेंटरल प्रोडक्ट इंपॉर्टेंट टर्म है। पेरेंटरल प्रोडक्ट से एक क्वेश्चन आता ही है और पेरेंटरल प्रोडक्ट एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है जो कि आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, ठीक है। इसमें मैं बता देती हूँ कि आपको इसमें से जो प्रिपेयर करना है वो क्या करना है। देखिए पेरेंटरल प्रोडक्ट अगर आता है तो इसमें ऐसे आप उसकी डेफिनेशन प्रिपेयर कर सकते हैं, उसकी कुछ जो एग्जाम्पल्स होते हैं वो प्रिपेयर कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसमें पूरी सारी चीजें आपको देखनी है। देखिए पेरेंटरल प्रोडक्ट मतलब स्टेरिलिटी, पेरेंटरल प्रोडक्ट क्या होता है, जैसे आपके इंजेक्शन वगैरह होते हैं, आपके ग्लूकोज वगैरह होते हैं जो डायरेक्ट इंजेक्ट करवाए जाते हैं आपके ब्लड स्ट्रीम में, ठीक है। तो ये आपको प्रिपेयर करना है। नॉर्मली जितनी भी चीजें हैं इसमें जो दी गई हैं, ये दी गई हैं आपके डेली यूज से, जो कि आप यूज कर चुके हैं वो चीजें हैं जो कि आप देख चुके हैं, ठीक है। तो इसमें ये प्रिपेयर करना है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन आता ही है ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन आप इसमें प्रिपेयर कर सकते हैं या फिर पेरेंटरल प्रोडक्ट दोनों एक साथ कोरिलेट करके आप तैयार कर सकते हैं। ओके, उसके बाद अगर मैं बात यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ जो यूनिट है उसमें दिया हुआ है सबसे पहले कॉस्मेटिक या फिर pharmaceutical aerosols, packaging material science, right. तो यहाँ पे देखिए फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स जो है वो आपने देखा होगा, जो एरोसोल्स क्या होते हैं, जैसे कि आपके बोल सकते हैं बहुत सारी ऐसी प्रिपरेशन होती है जो कि एरोसोल फॉर्म में होती है, जैसे कि आपने देखा होगा इनहेलर होते हैं उसी टाइप के होते हैं एरोसोल्स। उसमें आपका कॉस्मेटिक्स में आ जाएगा जैसे कि टूथपेस्ट हो गया, हेयर डाइज हो गया। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आता ही है, फिफ्थ यूनिट है मतलब एक क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलेगा। अब वो पैकेजिंग मटीरियल साइंस से हो सकता है, फार्मास्यूटिकल एरोसोल से हो सकता है, कॉस्मेटिक से हो सकता है। लेकिन यहाँ से अगर लॉन्ग क्वेश्चन मिला, अगर लॉन्ग क्वेश्चन मिलता है तो वो कॉस्मेटिक से मिलेगा, अदरवाइज अगर शॉर्ट क्वेश्चन मिलते हैं इस यूनिट से तो वो आपको फार्मास्यूटिकल एरोसोल्स या फिर पैकेजिंग मटेरियल साइंस से ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं थर्ड सब्जेक्ट जो है फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी और मेडिसिनल केमिस्ट्री आप एक साथ कोरिलेट करके पढ़िए, दोनों की ड्रग जो है वो एक दूसरे से मिलती जुलती हैं, सिमिलर ड्रग्स हैं दोनों में। सो यूनिट फर्स्ट यहाँ पे दिया है, तो first point is pharmacology of drug acting on cardiovascular system, right. सबसे पहले जो फार्माकोलॉजी के अंदर drug acting on cardiovascular system, वो ड्रग्स जो कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के ऊपर क्या करती हैं, एक्ट करती हैं, ठीक है, मतलब कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। अब देखिए वहां हमने मेडिसिनल केमिस्ट्री में आपने देखा था एंटी हाइपरटेंसिव था, एंटी एंजाइनल था, एंटी अरिथमिक था, एंटी हाइपरलिपिडेमिक था। तो दोनों को मेडिसिनल और कोलोजी आपको दोनों को दोनों एक साथ कोरिलेट करके पढ़नी है, वो इसके साथ, ये उसके साथ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एंटी एरेथमिक हो गया, एंटी एंजाइनल हो गया, एंटी हाइपरटेंसिव हो गया, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर हो गया। तो यहाँ पे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम का drug acting on cardiovascular system अगर मैं बात करूं तो इंपॉर्टेंट टर्म है, ये आप प्रिपेयर कर लीजिएगा टॉपिक। तो यहाँ भी यहाँ के आपका एक टॉपिक प्रिपेयर हो जाएगा और वहां के आपके मेडिसिनल केमिस्ट्री के तीन टॉपिक प्रिपेयर हो जाएंगे, राइट। उसके बाद अगर बात करूं यहाँ पे unit second drug pharmacology of drug acting on cardiovascular system, ये भी कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, लेकिन यहाँ पे जो अलग अलग चीजें दी हैं, जैसे कि first one is drug use in the therapy of shock, वो ड्रग्स जो कि शॉक की थेरेपी में यूज होता है। Second haematinics, coagulant and anticoagulant, उसके बाद fibrinolytics and antiplatelet drug, plasma volume expanders. तो यहां से अगर मैं बात करूं तो ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ आपको प्रिपेयर करना है drug acting on cardiovascular system. जितने भी अंदर टर्म्स जो दी होती हैं ये सब सिमिलर होती है, सिर्फ आपको प्रिपेयर करनी है। एक तरीके से ये देख लेना है कि जो ये अलग अलग कैटेगरी दी गई है इनके अंदर कौन सी अलग अलग कैटेगरी की ड्रग आ रही है, क्योंकि फंक्शन सबका सेम है, सिर्फ ड्रग कंपाउंड जो अंदर दिए गए हैं वो अलग अलग दिए गए हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं pharmacology of drug acting on urinary system, right. अब वो ड्रग्स जो कि आपके यूरिनरी सिस्टम पे काम करे तो इंपॉर्टेंट टर्म है, क्वेश्चन आ जाता है काफी बार, बल्कि मैं बोलूंगी मोस्ट इंपॉर्टेंट ही है ये टर्म भी। यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, इसमें से या तो आपसे डायरेटिक पूछा जाएगा या फिर एंटी डायरेटिक ड्रग पूछी जाएगी, ठीक है। डायग्राम आपको दोनों में बनाना है, डायरेटिक पूछे या एंटी डायरेटिक पूछे, डायरेटिक का जो फ्लो सेक्शन है वो आपको दोनों में ही बनाना है, वर्क फंक्शन बताना है, ठीक है। उसके बाद अगर नेक्स्ट करूं आपका थर्ड यूनिट, थर्ड यूनिट में दिया है ऑटोकोइड एंड रिलेटेड ड्रग। अब देखिए ऑटोकोइड्स क्या होते हैं, ऑटोकोइड्स जैसे आपका यहाँ पे ऑटोकोइड्स में हिस्टामिन दिया हुआ है और ऑटोकोइड से हमेशा यहाँ पे हिस्टामिन ही आपसे पूछा जाएगा। अगर ऑटोकोइड्स पूछा तो आप अगर हिस्टामिन को जो आपने मेडिसिनल में परफॉर्म किया था, मेडिसिनल में तैयार किया था, वो आपको हिस्टामिन यहाँ पे लिख देना है। टोटल ये ऑटोकोइड्स क्या होते हैं, ये एंटी एलर्जिक जो ड्रग्स होती हैं उसी के अंदर आते हैं, जैसे कि आपका प्रोस्टाग्लैंडिन हो गया, ब्रेडिकाइनिन हो गया, एंटी इंफ्लामेटरी एजेंट्स हो गया, ये सारी चीजें आ जाती हैं, राइट। उसके बाद अगर मैं बात करूं आपका में फोर्थ यूनिट में दिया हुआ है pharmacology of drug acting on endocrine system. Endocrine system की ड्रग एक्टिंग मेडिसिनल में आपने पढ़ी थी, यहाँ पे भी पढ़ रहे हैं। एंडोक्राइन सिस्टम से एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट की अगर मैं बात करूं तो मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ से आप अगर तैयार करेंगे तो यहाँ से आप तैयार कर सकते हैं इंसुलिन, राइट। उसके बाद आपका थायराइड हार्मोन, ये दो टॉपिक आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, इनफ है, इन्हीं में से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, लॉन्ग शॉर्ट जो भी आएगा इन्हीं के अंदर से आपसे पूछा जाएगा, राइट। उसके बाद मैं बात करूं fifth unit drug acting on endocrine system, यहाँ पे दिया हुआ है, देखिए एस्ट्रोजन, यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट टर्म है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, काफी बार पूछा जाता है कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बारे में, शॉर्ट नोट में काफी बार पूछा गया। उसके बाद देखिए बायो एसे, बायो एसे से क्वेश्चन आता है और मीन्स ऐसा नहीं है कि हर बार आता है, लेकिन बायो एसे का क्वेश्चन मोस्टली देखा जाता है। तो बायो एसे ऑफ इंसुलिन यहाँ पे आप प्रिपेयर कर सकते हैं, या फिर कई बार पूछा जाता है principle and application of bioassay, मतलब बायो एसे आखिरकार होता क्या है, राइट। उसके बाद अगर मैं बात करूं नेक्स्ट वन आपका fourth subject pharmacognosy and pathochemistry, right. Pharmacognosy and pathochemistry, इसमें देखिए फर्स्ट यूनिट दी हुई है metabolic pathway in a higher plant and their determination. देखिए यहाँ से मेटाबॉलिक पाथवे इंपॉर्टेंट होते हैं। जब आपने पहले कभी बायोकेमिस्ट्री पढ़ा था उसमें मेटाबॉलिक पाथवे पढ़े थे तो वो मेटाबॉलिक पाथवे वहां पे इंपॉर्टेंट थे। यहाँ पे जो मेटाबॉलिक पाथवे आएंगे ये उन्हीं पाथवे के आगे का जो प्रोसीजर है वो फॉलो होगा। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है शिकिमिक एसिड पाथवे, एसीटेट पाथवे और अमाइनो एसिड पाथवे। तो अगर दो तीनों में मैं बात करूं तो यहाँ पे सिकमिक एसिड पाथवे और दूसरा अमाइनो एसिड पाथवे, दोनों आप प्रिपेयर करके जाइए, बल्कि मैं तो बोलूंगी तीनों ही पाथवे यहाँ से प्रिपेयर करके जाइए। एक पाथवे आपको 100% एग्जाम में देखने को मिलेगा, 100% श्योरली, ठीक है। तो तीनों पाथवे में से आप एक पाथवे जरूर प्रिपेयर करके, मीन्स तीनों पाथवे आप प्रिपेयर करके जाइए मेरे कहने से, और आपको एक पाथवे यहां से लॉन्ग क्वेश्चन 15 नंबर का क्वेश्चन मिलेगा ही। सेकंड अगर मैं बात करूं study of utilization of radioactive isotope in the investigation of biogenetic study, ये आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन पाथवे आप तीनों प्रिपेयर करिए तो ज्यादा बेटर है। अगर मैं बात करूं सेकेंड यूनिट की, general introduction, composition, chemistry and chemical classes, biosources, the therapeutics and commercial application of following. अब देखिए फार्माकोग्नोसी है मतलब ड्रग्स की, क्रूड ड्रग्स की आपको क्लासिफिकेशन बतानी पड़ेगी, क्रूड ड्रग्स का आपको प्रिंसिपल बताना पड़ेगा, नेचर क्या है, कहाँ से वो मिलती है, आपको ये सारी चीजें इसकी डिफाइन करनी पड़ेगी, ठीक है। तो जैसे कि एल्केलॉइड में यहाँ पे हो गया विनका, अगर मैं बात करूं इंपॉर्टेंट टर्म की तो यहाँ पे एल्केलॉइड इंपॉर्टेंट है, स्टेरॉइड्स इंपॉर्टेंट है, उसके बाद आपका रेजिन इंपॉर्टेंट है, ये टैनिन है, यहाँ पे मिसप्रिंट है, ये टैनिन है, टैनिन इंपॉर्टेंट है, आपका ग्लाइकोसाइड्स इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आपको प्रिपेयर करने ही पड़ेंगे, इनसे क्वेश्चन 100% आएगा ही। शॉर्ट नोट में पूछे, लॉन्ग में सारे एक साथ कोरिलेट करके पूछे, लेकिन क्वेश्चन यहाँ से 100% आएगा। क्या बायोलॉजिकल सोर्स है, आ, क्या कहाँ से वो मिलता है, कौन सा उसका ज्योग्राफिकल सोर्स है, ये सारी चीजें आपसे पूछी जाएंगी। ये ड्रग्स में आपको प्रिपेयर करनी है। ड्रग्स की अगर बात करूं कौन कौन सा एल्केलॉइड, एल्केलॉइडल ड्रग में कौन सी ड्रग इंपॉर्टेंट है, विनका इंपॉर्टेंट है, राउवोल्फिया इंपॉर्टेंट है, बेलाडोना इंपॉर्टेंट है, ओपियम भी इंपॉर्टेंट है। सो, जो भी चीजें दी गई हैं वो सब इंपॉर्टेंट ही है, जैसे कि लिक्योरिस बहुत बार पूछा जाता है, डायोस्कोरिया काफी बार पूछा जा चुका है, डिजिटैलिस काफी बार पूछा जा सकता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूं आपका वोलेटाइल ऑयल में फेनल, कोरिएंडर, सिनामोन, क्लोव, मैथा, मतलब जितनी भी चीजें दी गई हैं सब इंपॉर्टेंट ही यहाँ पे दी गई है। लेकिन जो सोर्स होता है, काम सब जगह एल्केलॉइड ड्रग है, विनका है, राउवोल्फिया, अगर आपसे पूछ लिया कि एल्केलॉइड को डिफाइन करो और उसकी कुछ ड्रग्स डिफाइन करो तो आपके लिए इजी हो जाएगा। लेकिन अगर पर्टिकुलर ड्रग पूछिए तो उसी का बायोलॉजिकल सोर्स आपको लिखना पड़ेगा, उसी का आपका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट लिखने पड़ेंगे, तो थोड़ा टिपिकल हो जाता है। बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं थर्ड यूनिट की, देखिए यहाँ पे isolation, identification and analysis of phyto constituent. देखिए जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है, यहाँ पे आपको क्या आइडेंटिफिकेशन बताना है, आइसोलेशन बताना है, फाइटो कॉन्स्टिट्यूएंट बताना है, मतलब कौन कौन से केमिकल्स प्रेजेंट है, जैसे कि ग्लाइकोसाइड्स, एल्केलॉइड्स, रेजिन, ये सारी चीजें क्या होती हैं, मींस इनके अंदर प्रेजेंट होता है। जैसे ग्लाइकोसाइड, ग्लाइकोसाइड के अंदर क्या प्रेजेंट होता है, एल्केलॉइड्स, एल्केलॉइड्स में क्या क्या चीजें होती हैं, ये सारी चीजें हैं। आपको जैसे आप सेकंड यूनिट प्रिपेयर करेंगे वैसे ही आप थर्ड यूनिट में ये कंप्लीटली प्रिपेयर कर लीजिएगा, साथ में ही केमिकल कॉन्स, क्योंकि एक टॉपिक आप जब प्रिपेयर करेंगे तो उसके अंदर से सारी चीजें आप एक साथ ही प्रिपेयर कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं यहाँ पे आप फोर्थ यूनिट की industrial production, estimation and utilization of the following phytoconstituent, जैसे कि आपका सेनासोइड, यहाँ पे मैं बात करूंगी तो डिजिजेनिन, डिजॉक्सिन, एट्रोपिन, सिर्फ इतने ही आप प्रिपेयर कर लीजिए, काफी है। इसके अलावा आपको इसमें से कुछ भी प्रिपेयर नहीं करना है। अगर मैं बात करूं फिफ्थ यूनिट की बेसिक्स ऑफ फाइटोकेमिस्ट्री, ठीक है, यहाँ पे अगर मैं बात करूं आपकी, देखिए यहाँ पे क्रोमेटोग्राफी इंपॉर्टेंट टर्म है, इसे प्रिपेयर कर लीजिएगा, यहाँ से एक क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेगा। ठीक है, क्रोमेटोग्राफी से कैसे आप प्रिपरेशन करते हैं, कैसे आइसोलेशन करते हैं केमिकल कंपाउंड्स का। ओके, नेक्स्ट आपका दिया हुआ है फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस। तो फार्मास्यूटिकल जूरिस्प्रूडेंस में मैं इंपॉर्टेंट टर्म आपको बता देती हूँ। यहाँ पे ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 100% इससे क्वेश्चन आना है, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इसे मार्क कर लीजिएगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसमें का जो ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट 1940 और 1945, तो इसमें शेड्यूल्स की मैं बात करती हूँ। ठीक है, तो शेड्यूल्स इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, शेड्यूल इसमें आपका schedule M, schedule G, right, यहाँ पे शेड्यूल पी, शेड्यूल वाई, ये कुछ इंपॉर्टेंट शेड्यूल है जो कि आप प्रिपेयर कर लीजिएगा। उसके बाद सेल ऑफ ड्रग में यहाँ पे होलसेल रिटेल में क्या डिफरेंस है, ये चीजें आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, राइट। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी एक जो शॉर्ट नोट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड क्या होता है, गवर्नमेंट ड्रग एनालिसिस्ट क्या होता है, लाइसेंसिंग अथॉरिटीज क्या होती है, कंट्रोलिंग ड्रग इंस्पेक्टर क्या होता है, ड्रग कंसल्टिव कमेटी क्या होती है, ये शॉर्ट नोट के लिए प्रिपेयर कर लीजिएगा। शॉर्ट नोट में यहाँ से क्वेश्चन आता है और आपका जुरिस्प्रूडेंस के अंदर ज्यादातर क्वेश्चन जो देखने को मिलेंगे वो आपको शॉर्ट नोट में ही देखने को मिलेंगे। उसके बाद नेक्स्ट अगर मैं बात करूं थर्ड यूनिट की, तो यहाँ पे फार्मेसी एक्ट। देखिए फार्मेसी एक्ट इंपॉर्टेंट एक्ट है, कब आया, इसके जो ऑफेंसेस और पेनाल्टीज थी क्या लगने लगी, उसके बाद इसका रजिस्ट्रेशन कैसे होता है फार्मासिस्ट का, ये सारी चीजें प्रिपेयर कर लीजिएगा, इंटरेस्टिंग चीजें हैं, आप पढ़ेंगे तो मजा आएगा। उसके बाद medicinal and toilet preparation act, medicinal और टॉयलेट प्रिपरेशन एक्ट जब जो ये लागू हुआ, ये कब हुआ, इसमें देखिए क्योंकि जो आपका इसमें जो ड्रग्स थी वो पेशेंट के लिए, जैसे कि आपकी आयुर्वेदिक होगी, होम्योपैथिक होगी, जो नेचुरल ड्रग्स थी उनके लिए एक्ट आया था 1955 में। मोस्ट इंपोर्टेंट नहीं बोल सकते हैं, लेकिन हाँ कभी कभी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं narcotic drug and psychotropic substances, important कि इसके लिए क्या क्या रूल्स आए, जो आपकी साइकोट्रॉपिक नारकोटिक जो ड्रग्स थी, मतलब पॉइजनस जो ड्रग थी, उनके लिए कौन कौन से रूल्स आए। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं आपका फोर्थ यूनिट, फोर्थ यूनिट में यहाँ पे salient feature of drug and magic remedies, मैं ड्रग एंड मैजिक रेमेडीज क्या होती है ये आपको पता होना जरूरी है, ठीक है। लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट अगर बात करूं तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन शॉर्ट नोट में काफी बार पूछा जाता है, तो इसे शॉर्ट नोट के लिए आप इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिएगा। उसके बाद prevention of cruelty animal act, अब देखिए एनिमल एक्ट कब शुरू हुआ, इसमें कौन कौन सी जो धाराएं थी वो लगी, किन किन चीजों पर रोक लगी, ये भी इंपॉर्टेंट टर्म है, पढ़ सकते हैं तो पढ़ लीजिएगा। उसके बाद national pharmaceutical pricing authority important term है। प्राइसिंग मतलब जो ड्रग्स है उनका प्राइस किस तरीके से चेंज हुआ, ये अभी आया है आपका। जैसे यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट टर्म मैं बात करूं डीपीसीओ, शॉर्ट नोट के लिए तैयार कर लीजिएगा, आता है काफी बार पूछा जाता है, ठीक है। के बाद आपकी फिफ्थ यूनिट, फिफ्थ यूनिट को बताने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप नोट्स लेना चाहते हैं अपने 5th semester के कंप्लीट नोट्स हमारे पास अवेलेबल है, वो आप ले सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी, वहां से जाके आप ले सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप डायरेक्टली कॉल करके हमें पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आप हमारे नोट्स लेते हैं और उसके बाद आपको बुक्स की आवश्यकता पड़ती है तो हम जितनी भी पीवी की बुक्स हैं या फिर जितनी भी आपकी बुक्स हैं जो कि आपके लिए बेनिफिशियल है, इजी लैंग्वेज में दी गई हैं, वो हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फिफ्थ यूनिट में मैं अगर बात करूं तो यहाँ पे फार्मास्यूटिकल लीगलाइजेशन, ये एक इंपॉर्टेंट टर्म हो सकता है, मतलब फार्मास्यूटिकल इलीगलाइजेशन एक इंपॉर्टेंट टर्म है आपका शॉर्ट नोट के अकॉर्डिंग। उसके बाद कोड ऑफ फार्मास्यूटिकल एथिक्स, ये आ, मतलब फार्मास्यूटिकल एथिक्स क्या होते हैं, फार्मास्यूटिकल राइट क्या होते हैं। उसके बाद medi, medical termination of pregnancy act, pregnancy act जो है इंपॉर्टेंट टर्म है, काफी बार पूछा जाता है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं प्रेगनेंसी एक्ट को, काफी बार पूछा जाता है और ज्यादातर ये शॉर्ट नोट के अंदर ही आपका आता है। उसके बाद राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट, उसके बाद introduction to intellectual proprietary act, ये सारी चीजें जो ये है ये आपका इंपॉर्टेंट है शॉर्ट नोट के लिए, क्योंकि ज्यादातर क्वेश्चन जो मिलते हैं शॉर्ट नोट में ही मिलते हैं आपके जुरिस्प्रूडेंस के अंदर। ओके, उसके बाद।
You so much guys मेरा वीडियो आपके लिए कितना यूजफुल रहा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। कोई प्रॉब्लम होती है, कोई क्वेरी है, अगर आप पर्टिकुलर क्वेश्चन चाहते हैं कि पर्टिकुलर क्वेश्चन मैं आपको बना के दूं पूरे syllabus के, तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिएगा। कल सुबह तक आपको उसका भी एक वीडियो मिल जाएगा। Thank you so much.